बिस्मिल्लाहिररह्मानिरहीम इस वीडियो में हम सीखने वाले के दो कंपनिक्स लंबर को किस तरह मंडिफिलाई किया जाता है पहला क्वेश्चन हमारे पास है वन फ्लस टू आयोटा त्री माइनस एट आयोटा वन फ्लस टू आयोटा को हम जेड़ वन का नाम देते हैं आवर त्री माइनस एट आयोटा को जेड़ टू का नाम देते हैं जेड़ वन मंटिफिलाई जेड़ टू तो यहाँ जेड़ वन की वीडियो लिकेंगे और जेड़ टू की जेड़ वन की वेडियो हमारे पास है वन प्लस टू आयोटा जेड़ टू की वेडियो है त्री माइनस एट आयोटा इसके बाद त्री माइनस एट आयोटा को वन के साथ भी और टू के साथ भी मंटिफिलाई करेंगे वन मंटिफिलाई त्री माइनस एट आयोटा प्लस टू आयोटा मंटिफिलाई त्री माइनस एट आयोटा 1 3 0 3 1 multiply minus 8 आयोटा तो इनसे minus 8 आयोटा आता है 2 आयोटा multiply 3 तो इनसे 6 आयोटा आता है 2 8s are 16 minus 16 यहाँ आएगा आयोटा multiply आयोटा आयोटा multiply आयोटा तो इनसे क्या आता है तो इनसे आयोटा स्क्वेर आता है माइनस 8 आयोटा प्लस 6 आयोटा तो इन से क्या था है तो इन से माइनस 2 आयोटा था है माइनस 16 आयोटा स्क्वेर आयोटा स्क्वेर किसके बराबर है आप आयोटा स्क्वेर बराबर होता है माइनस 1 की iota square is equal to minus 1 यहां iota square की जगा हम क्या put करेंगे minus 1 16 का अपनी जगा 16 का multiply करेंगे minus 1 के साथ minus 16 multiply minus 1 तह इन से क्या आता है तह इन से आता है plus 16 plus 16 plus 16 और plus 3 इनको 8 करो तह इन से क्या आता है तो इन से आता है 19 प्लस 19 आएगा इन से माइनिस 2 अजोटा इनका अंसर है Z1 और Z2 के वेजिए हमारे पास आगी 19 माइनिस 2 अजोटा दूसरे क्वेस्टिन को सॉल करते हैं 2 अजोटा को Z1 के बरावद लेते हैं Z1 is equal to 2 अजोटा 4 माइनिस 7 अजोटा को Z2 के बरावद लेते हैं Z2 is equal to 4 माइनिस 7 अजोटा Z1 मंटिफिलाई Z2 Z1 की वीडियो यहाँ देखेंगे 2 अजोटा मंटिफिलाई Z2 की वीडियो यहाँ देखेंगे 4 माइनिस 7 अजोटा 2 अजोटा मंटिफिलाई 4 तो इनसे क्या था है तो इनसे 8 आयोटा आता है पिर 2 आयोटा मंट्लिप्लाई माइनस 7 आयोटा तो इनसे 14 आयोटा स्क्वेर आता है आयोटा मंट्लिप्लाई योटा तो इनसे आयोटा स्क्वेर आता है आयोटा स्केर किसके बराबर है आयोटा स्केर बराबर होता है माइनस वन के आयोटा स्केर इसी को तो माइनस वन आयोटा स्केर की जगह माइनस वन लेकेंगे 8 आयोटा माइनस पोटीन और माइनस वन तो इन से क्या आता है तो इन से प्लस पोटीन आता है Z1 और Z2 के लिए हमारे पास हागी 8 आयोटा माइनस 14 तीसरे question को साल करते हैं square root 2 प्लस आयोटा को Z1 के बराबर लेते हैं Z1 is equal to square root 2 प्लस आयोटा 1 माइनस square root 2 आयोटा को Z2 के बराबर लेते हैं Z2 is equal to 1 minus square root 2 iota Z1 और Z2 को multiply करते हैं Z1 और Z2 के विल्वी वहाँ देखेंगे square root 2 plus iota को multiply करेंगे 1 minus square root 2 iota के साथ सबसे पहले square root 2 को multiply करेंगे 1 minus square root 2 iota के साथ square root 2 multiply 1 minus square root 2 iota फिर पिर iota को multiply करेंगे 1 minus 2 iota square के साथ 2 square root को multiply करेंगे 1 के साथ इनसे 2 square root आएगा फिर 2 square root को multiply करेंगे minus 2 square root iota के साथ इनसे 4 square root iota आएगा फिर iota को multiply करेंगे 1 के साथ इनसे iota आएगा हिर आईयोटा को मांटिफ़ाई करेंगे माइनियस फू आईयोटा स्क्वेर रूट के साथ तो एन से फू स्क्वेर रूट औ है अईयोटा मंटिफ़ाई आईयोटा आईगा स्क्वेर रूट टू को अपनी जगा लिखाऊ स्क्वेर रूट टू को अपनी जगा लिखाऊ स्क्वेर रूट किसके बराबर है स्क्वेर रूट बराबर होता है वन वर टू के और पौर किसके बराबर है पौर बराबर होता है तू स्क्वेर के और अंडरूट किसके बराब और एंडरूट बराबर होते हैं 1 वर 2 की को इसके बाद आयोटा अपनी जगा लेका आयोटा मांटिफिलाई आयोटा तो इन से आयोटा स्केर आता है तू 1 वर 2 आफस में कट जाएंगे अब आयोटा स्केर किसके बराबर है माइनस 1 की माइनस टू आयोटा इदर आएगा प्लेस आयोटा और इदर स्क्वेर रूट टू आयोटा स्क्वेर की जिगा माइनस वन दिखेंगे माइनस टू आयोटा प्लेस टू आयोटा तहीं से क्या आता है तहीं से माइनस आयोटा आता है माइनस माइनस प्लस स्क्वेर रूट तू स्क्वेर रूट तू आफ कर दोनों सेम है झाल